आज नगला काकन में आज जो एक आरिक्रम आयुजित किया जा रहा है इस कारिक्रम के आयोजक हमारे श्री अशोक यादव जी श्री मती फिरोज यादव जी श्री रावल सिंग यादव जी श्री मती नीलम यादव जी आज इस कारिक्रम में उपस्तित कथा वाच्चक लेकिन हम बहुत देर से कंट्रॉल किये थे लेकिन अब बात आगई तो हम कहीं गई इस गाओं में हमने ये देखा कि कुछ लोग होंगे अगर जो बैटे होंगे वो समझ लेंगे किसी ने कहा होगा जाकर कि सास्त्री जी क्या ही कहने में भी सरम आती है जो समझदार बैटे होई हैं अगर आई होई हैं जिनने कई होई है जावाग तो मालूम पर यह हैं मैं एक से नहीं कहना चाहते थे लेकिन बात आगई तो कहेंगी क्योंकि इंसान जो माराज किसी से बोलता भी नहीं है चाहिए इमांदारी से बताओ मैं चार दिल हो गए यहा माने के बात भी तोड़ी सरम कर लो को समझ रहे हो आई वे अथ्थी का ऐसे सम्मा नहीं किया जाता है जो आप लोग करते हूं जो बात आंक कहते भी नहीं है तो मुस्काई बात बताम नर्दा बना लेती हूं बात को ओपिन नहीं करना चाहते थे लेकिन हमने कहाँ चलो सबक मिल जाएगा कि आई वे महमान का सम्मान कैसे करते हैं अपने मुझे बाते बनाने से कुछ नहीं होता है पुलिवाद के व्यारी लाह लिगी सुगदेव जी महराज ने राजा परिछस से कहा कि हम तुमें जरूर बताएंगे अरिष्चन्द का जीवन चरितर कैसा रहा तो महराज राज आरिष्चन्द जो है अवद के राजा है शुरूवन सी राजा है और बड़े अच्छे राजा है, इनके घर में पतनी इसका नाम है तारा, हरश्चंड की फुत्र है जिसका नाम है रोयताज तो माराज हरश्चंड जो बड़े अच्छे राजा हैं, इनके घर में किसी चीज की कमी नहीं है दन दोलत राज पाट सब कुछ है काव चीज की कमी नहीं है लेकिन माराज बड़ी सक्तवादी राजा है अरिस्चंद बड़ी दौनवी राजा है उनके द्वार पर जो कोई आता है वो खाली आता है बड़ी अच्छे राजा एक बार इंद्र की सबा लगी रहे तो इंद्र की सबा में माराज सारे देवी देपना बैठे रहे और इंद्र की सबा में गुरु वसिष्ट जी और गुरु विश्चा मित्र जी बैठे रहे तो आपस में दोनों की चर्चा होने लगी बारता छड़ गई और जब आपस में दोनों संतों की बारता चड़ी दादा, तो फिर बसिष्ट जी ने, सूरवंसियों के गुरू है बसिष्ट जी, और चंद्रवंसियों के गुरू है गरगाचार जी, तो बसिष्ट जी ने उस सवा में विश्वा मित्र जी से कह दिया, कि इस सवा में बने च इस जो हर इस चंद है उसके जैसा राजा ना तो कोई हुआ ना तो कोई होगा अच्छा व्यक्ति जो होता है जिसका आच्रण अच्छा होता है जिसका चरत्र अच्छा होता है उस व्यक्ति के हमेशा प्रसंसा होती है हमेशा प्रसंसा होती है लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं और कुछ कोग भी ना, और फिर भी माराज बातें बन जाते हैं, अब भाईया हम तो साथ दिन काट में आई हैं आपके गाउं में, हम आपकी खेती बाड़ी तो ले करके चले नहीं जाएंगे साथ दिन बाद, बताओ भाईया, और हम तो अमेशा चार दिन हो गई, आई मुझ कई जो आप लोगों को पूरी लगी हूँ, हमने अपनी तरफ से आपको पूरी असाने की कोसिस की, लेकिन फिर भी आप ये अच्छा नहीं होता है, साथ दिन का परदेशी, पता नहीं पर जिन्दिगी में कभी मिले ना मिले, कोई मालूम नहीं है, फिर भी वात अच्छी नहीं होती है, खेर कोई आद नहीं, तो हरिस्चंद नहीं, बड़े अच्छी राजा थे, तो वसिष्ट जी ने विश्वा मितर जी से कह दिया, कि यहां बने चाहिए कोई, लेकिन मेरा सिस्व जो हरिस्चंद है, उसके जैसा राजा ना तो कोई हुगा, और ना तो कोई हो होसके पर बढही तो कायर होते हैं, जो जिन्दीगी वे कुछ क में पाते हैं, भahавать अपने मूझ से अपनी बढही करते हैं, गया रखना है, तो बशिष्ट जी ने विश्व मितर जी ने कहा, श्तू से पन-पनी बढही कर रही हो, तो मैं सो मितर देता है, अपने चेला की ब और देखिए एक ऐसा सिद्धान दोना चाहिए जीवन में कैसा कि किसी भी बात पर वरोसा तब करो दादा जब कानों से सुलो रॉंखों से देख लो तब इड़े लो और तुम से कोई चे कोई बार का आए और तुम से यह कहे बैया वह फलाना अदि तुम गाली दे रहा था तो तुम यह कहना उससे भाइया देखों मुझे सामने से देगा तब कोई नेड़े लेंगे अभी मैंने देखा तो है रही कि वह देता भी यह नहीं देता है क्योंकि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो महाराज इना लड़ाई हो बहामी लड़ाई गरवा देते हैं जूट कहें कि ऐसा लोगों को सुवाव लिया है जो लड़ाई नो बहामी लड़ाई हो जाती है का काती है तो अब बस विस्वामित्र जी ने कहा गी हमने तुम्हारे चेलागी परीच्छा तो ली नहीं है हम किसी बात का निर्ड़ा तब लेंगे जब आँखों से देखेंगे और कौनों से सुनाइगे तो बस विस्वामित्र जी बोले ठीक है तुम मेरे चेलागी परीच्छा लेना चाते हो ठीक है चले जा तुम मेरे चेलागी परीच्छा ले हो तो विस्वामित्र को आग्या मिली तो विस्वामित्र चले और उन्होंने सूकर का बेस बनाया और सूकर का बेस बना करके हरिश्चंद के फूल बाग में गुस गए और फूल बाग में गुस करके माराज राजा हरिश्चंद की बगिया को जाडने लगे तैसनेंस करने लगे बाग के माली ने विस्वावित्र को रोका यानि सूकर को रोका तो सुकर ने माली की विजंगा को फाड़ दिया अब जब माली को भी रायल कर दिया तो वो माली रोता हुआ भागता हुआ हरिस्चंद के पास पहुचा हरिस्चंद से का महराज गजग हो गया हरिस्चंद बोले क्या हुआ तो उस माली ने का महराज बाग में एक सूकर आया है सूकर उसने सारी बग्या को जाड़ दिया है तो आप ऐसा कीजिए मेरे साथ चलिए चल के सूकर को मार दीजिए तो अरिश्चंद इतने बड़े दयाब और राजा के अरिश्चंद ने का देखो माली अभी संधिया का समय है और संधिया के समय अगर द्वार पर दुसमन भी आए तो उसका सम्मान करो अपमान न करो संधिया का समय कब होता है सुबह साम को साम को नहीं होता है हम बताए सही होता सभ संधिया का समय को होता है आपने देखा हो कि जब सूर बूबने वाले होते हैं तो आकास में लाल अपनी रोस निचोड़ते हैं डूबते नहीं वो लाल रोशनी छोड़ते हैं यानि साव होने से एक गंटे पहले का जो समय होता है उसको कहते हैं संद्या का समय है ठीड और संद्या के समय बहुत से यह से कम होते हैं जो नहीं करने चाहिए तो अरे संद्या का समय है और संद्या के समय अगर दर्वाजे पर दुस्वन भी आए तो उसका भी सम्मान करो अपमान न करो मेरी वाँ सुनो अरे संद्या को समय और दुख मत दीजे देखाओ अरे संद्या को समय तुख मत दीजे देखाओ को समय और पर दुख मत दुख मत दुख मत दुख दुख मत द। अरे तो समय है यावे तुख मत दूर्बार दो न कीजे देखाओ मत दुख मत बाए वाइए आरे लोट निका बगिया करे जाईयो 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 मावेंगे हारे सबेने हमावेंगे और अचारत्रत्रत इनावाईबार्थ सुव्र गॉरावेंगे अचारत्रत्रत्रत्र见ने कि अभी चले जाओ संद्या का समय हैं किसी पुठेस पॉंचाओना नहीं चाहते किसी को कश्ट पॉंचाओना नहीं चाहते और तुम जाओ सुकर को देखे रहना कहीं भाग ना जाए सवेरा होगा सेना लेकर कि हमाएंगे सुकर को मारेके माली जो था वो बाग से छला आया रात भर वो माली सुकर को देखे रहा कि कहीं सुकर निकल न जाए सवेरा हुआ अरिश्चंदने मंत्री को बिलाया और मंत्री को बिला करके आज राजा अरिश्चंदने मंत्री से का भहिया मंत्री करें तुम मज़ेयो का माराज है आज श्रीश्वदेव जी समझा रहे है कि ये राजन परिच्छत राजा अरिश्चंदरे मंत्री को बुलाया अब मंत्री को बुलाकर के घोड़ा तयार करवाओ और सेना तयार करवाओ आज हमें बाग में जाना हैं सुकर को मारने के लिए तो जब ये बात कही तो कहने के बाद वुला दाइब थाइब लुला एाइब